खबर, बैंकों के निजीकरण की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, एक्सक्लूसिव है ये सोर्सेज के हवाले से, और निजीकरण के प्रोसेस में 14 अप्रैल के ऊपर एक बैठक संभव है, यानी कल एक अहम बैठक होने वाली है। असीम के पास पूरा डिटेल है, पहले असीम से बातचीत कर लेते हैं। असीम, क्या है अपडेट आपके पास?
देखिए, जो वित्त मंत्री है उसने बजट में ये घोषणा की थी कि सरकार जो है दो बैंकों का निजीकरण जो है वो करने जा रही है। तो जब मैं सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही कि फाइनल स्टेज में जो है पहुँचने वाला कि वो दो बैंक जो है वो कौन से होंगे, जो Niti Aayog है और जो बैंक वित्त जो RBI के अधिकारी है और जो वित्त मंत्रालय के अधिकारी है, वो बुधवार को इसको लेकर के यानी कि कल बारह बजे इसको लेकर के एक अहम बैठक जो है वो करने वाले हैं। जो हमें सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही है कि Niti Aayog ने चार से पांच बैंक जो है वो शॉर्टलिस्ट ऑलरेडी जो है वो कर लिए और इस बैंक इस बैठक के अंदर फाइनल जो है नामों के ऊपर फैसला जो है हो सकता है। मैं चार से पांच बैंक जो आपको उसके नाम जो है बता दूं, इसमें खासतौर पे कि bank of maharashtra है, इसमें सेंट्रल बैंक है, indian overseas bank है और इसके अंदर, इसके अंदर bank of india है। तो ये चार नाम है जिनको कि शॉर्टलिस्ट करके जो है Niti Aayog ने वित्त मंत्रालय के पास भी जो भेजा है। तो कल बैठक जो होने वाली है, इस बैठक में दो फाइनल नाम जो है निकल करके आ सकते हैं। खासतौर पे कि ये देख सरकार ये देखे कि कौन से बैंक को प्राइवेटाइज करना जो है काफी आसान है, उसके एम्प्लॉइज कितने हैं, उसको लेकर के कितनी परेशानी जो आ सकती है। तो उसके आधार पर कल की बैठक में इसके ऊपर फैसला हो सकता है कि कौन से दो बैंक जो है फ्रंट रनर privatization के लिए सबसे पहले जो है होंगे।
असीम, आप हमारे साथ बने रहिए। एक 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 करके जो चार नाम है वो आपकी स्क्रीन पर रखते हैं। Indian overseas bank, bank of India, central Bank of India और bank of maharashtra, ये चार नाम आपको असीम ने बताए हैं और स्क्रीन पर आप इनके भाव देख पा रहे हैं। इंटरेस्टिंग पार्ट यह है कि indian overseas bank सत्रह रुपए के आसपास ये शेयर अभी कामकाज कर रहा है। हाइज करीब करीब दो सौ सत्ताईस रुपए के, यानी कि ऑलमोस्ट अपनी नब्बे परसेंट से ज्यादा वैल्यू वाइप आउट कर चुका है हायर लेवल से। रफली साढ़े छब्बीस हजार करोड़ रुपए के आसपास की मार्केट कैप है। तो एक अच्छा आंकड़ा, हायर लेवल से काफी करेक्शन और शायद यहां पर एक अच्छी मूव आते हुए भी दिखाई पड़े। और बाकी शेयरों पे भी अगर आप नजर डालेंगे तो bank of india करीब करीब अड़सठ रुपए का मौजूदा स्तर, पांच सौ नब्बे रुपए का इसका ऑल टाइम हाई और वहां से अड़सठ रुपए यानी करीब पिचासी अट्ठासी परसेंट के आसपास की मार्केट कैप यहां पर भी वाइप आउट हो गई। indian overseas bank दिन के ऊपरी स्तरों पर और bank of india भी करीब करीब साढ़े छह परसेंट ऊपर डे हाई पर कामकाज करते हुए। और साथ ही साथ आप bank of maharashtra में नजर डालिए, सत्तानवे रुपए का ऑल टाइम हाई और पच्चीस रुपए पे शेयर अभी कामकाज कर रहा है। पंद्रह हजार करोड़ रुपए के मार्केट कैप, ग्यारह साढ़े ग्यारह हजार करोड़ रुपए की टॉप लाइन, ये कुछ आंकड़े हैं जो आपकी स्क्रीन पर आप देख भी पा रहे हैं। और शेयर दिन के ऊपरी स्तरों पर कामकाज करते हुए बारह परसेंट ऊपर। असीम, अगर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में डाला जाए तो क्या लगता है किस तरह से गवर्नमेंट इसके ऊपर फैसले ले सकती है और क्या-क्या डिटेल्स गोइंग फॉरवर्ड आने की उम्मीद हम लगा के चले अगले कारोबारी सत्र के लिए?
देखिए, काफी सारे फैक्टर्स हैं जिनको कि देखा जाएगा। सबसे पहले तो उसके एम्प्लॉइज कितना है, उसकी लाइबिलिटीज जो है वो कितनी है, उसके रिलायंस उनको बेचने से कितना पैसा जो है वो आएगा। तो ये सारे फैक्टर्स जो है वो देखना पड़ेंगे। और खासतौर पे कि उस अगर बैंक को आप प्राइवेटाइज कर रहे हैं तो ट्रेड यूनियन का कितना प्रेशर है, उसका पॉलिटिकल कॉस्ट उसकी क्या होगी, तो ये सारे फैक्टर्स जो है वो ध्यान में रख करके जो अंतिम फैसला जो है वो लिया जाएगा। खासतौर पर कभी बता दूं कि चार से पांच बैंकों का नाम जो है शॉर्टलिस्ट करके जो है Niti Aayog ने ऑलरेडी जो है वो भेज दिया। अब फाइनल डिसीजन जो है वो अधिकारियों को करना है कि कौन से बैंक को प्राइवेटाइज प्राइवेटाइज करना जो है आसान होगा। तो कल इसके ऊपर अंतिम फैसला जो है हो जाएगा। खासतौर पे कि bank of maharashtra जिसके की बहुत कम एम्प्लॉय है, तो एक फ्रंट रनर जो है ये बैंक जो है हो सकता है। दूसरा बैंक जो है वो शायद दूसरा बैंक जो है वो फाइनली डिस्कशंस के बाद निकल करके आएगा कि कौन से बैंक को सरकार दो फाइनली प्राइवेटाइज जो है करने की तैयारी जो है वो कर रही है।
महाराष्ट्र सबसे कम एम्प्लॉय बेस और शायद पहला प्रोबेबल नाम ये हो भी सकता है। करीब करीब 12% ऊपर दिन के ऊपरी स्तरों पर bank of maharashtra कामकाज करते हुए और in fact bank of India तेजी और बढ़ी, 7% से ज्यादा का उछाल यहां पर भी देखने को मिला है, 12.5%। अभी भाई चार्ट लेकर आइए डायरेक्टर साहब, सभी शेयरों में जोरदार तेजी और bank of central Bank of India करीब 7.25% ऊपर कामकाज करते हुए 9% से ज्यादा का उछाल indian overseas bank में और करीब करीब 13% की तेजी अब bank of maharashtra में आप देख पा रहे हैं। नीचे का भाव जल्दी अपडेट हो रहा है और ऊपर के भाव में अपडेशन में कुछ इश्यूज है, लेकिन फिर भी करीब करीब 13% ऊपर कामकाज करते हुए इनफैक्ट पूरे ही पीएसयू बैंकिंग स्पेस में अब एक लहर आते हुए जोरदार तेजी में पूरा पीएसयू बैंक और central Bank of India दिन के ऊपरी स्तरों पर, bank of india करीब 8.5% ऊपर कामकाज करते हुए और bank of maharashtra जो कि लीड कर रहा है करीब करीब 13% ऊपर। और अब आईओबी में भी तेजी और बढ़ी, रफली 13% के आसपास का उछाल यहां पर भी देखने को मिला दिन के ऊपरी स्तरों पर, यह भी कामकाज।